Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे GNM के कोर्स के बारे में। GNM होती क्या है और GNM करने के लिए हमें क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चाहिए, इसका जो एडमिशन प्रोसेस है वो क्या होता है और GNM करने के लिए एज लिमिट कितनी होती है, ड्यूरेशन कितना होता है, कितने साल तक ये हमारी जो है ट्रेनिंग चलती है, कोर्स चलता है, इस कोर्स को करने के लिए कितनी फ़ीस लगती है और जब हम ये GNM का कोर्स कंप्लीट कर लेते हैं तो हमारा जो जॉब प्रोफाइल है वो क्या रहता है, कौन कौन सी फील्ड में हम जॉब कर सकते हैं और मेन जो बात होती है इनकम की, सैलरी की। और GNM course करने के बाद सैलरी स्ट्रक्चर क्या रहता है, हम कितनी इनकम अर्न कर सकते हैं, तो ये सारी चीज़ें हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। जैसे ही प्लस टू का कोर्स हमारा कंप्लीट होता है तो हमारे मन में यही होता है कि आगे हमने क्या करना है, क्या करना है। अगर आपने GNM के बारे में सोचा कि आपने ये कोर्स लेना है तो आपके लिए ये वीडियो बहुत हेल्पफुल रहे, तो वीडियो को एंड तक देखना, स्किप मत करना। सो लेट्स गेट स्टार्टेड. सबसे पहले आता है GNM की फुल फॉर्म होती क्या है। तो GNM की फुल फॉर्म जो होती है general nursing and midwifery. So start with the eligibility criteria. सबसे पहले आता है हमारा एलिजिबिलिटी, हम हम एलिजिबल होने चाहिए इस कोर्स के लिए। तो सबसे पहला पॉइंट आता है प्लस टू में हमारे पास होना चाहिए PCB subject, physics, chemistry, bio. But कुछ कॉलेज में आर्ट्स वाले स्टूडेंट्स को भी लिया जाता है, तो ये डिपेंड करता है कॉलेज के ऊपर। तो मेन जो है हमारा प्लस टू पास होना चाहिए, चाहे वो मेडिकल का हो, चाहे नॉन मेडिकल का हो, चाहे आर्ट्स का हो। सेकंड चीज़ आती है कि हमारे जो प्लस टू में मार्क्स होने चाहिए that is forty to fifty percentage. अगर हमारी ये परसेंटेज बनती है तो हम इस कोर्स को ले सकते हैं। थर्ड जो पॉइंट है सबसे इम्पोर्टेंट, बहुत सारे लोगों के माइंड में ये रहता है कि इस कोर्स को मेल नहीं ले सकते, तो ऐसा कुछ नहीं है, बिल्कुल ले सकते हैं। इस कोर्स को मेल भी कर सकते हैं, फीमेल भी कर सकते हैं। सो ऐसी कोई बाउंडेशन नहीं है कि इसको मेल स्टूडेंट नहीं कर सकते। इस कोर्स को मेल भी ले सकते हैं और फीमेल भी ले सकते हैं, दोनों इस कोर्स को कर सकते हैं। तो ये था हमारा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। नेक्स्ट आता है हमारा एज लिमिट। GNM course करने के लिए क्या एज लिमिट होनी चाहिए, तो एज लिमिट की बात करें तो एज जो होनी चाहिए सेवनटीन ईयर्स से लेके thirty five years. Minimum age जो होनी चाहिए वो सेवनटीन ईयर्स होनी चाहिए और जो मैक्सिमम एज है वो that is thirty five years. अब बात आती है ड्यूरेशन की, कितनी ड्यूरेशन का ये कोर्स होता है। तो ये कोर्स होता है साढ़े तीन साल का, three and half year. Three years जो होते हैं हमारी स्टडी पीरियड्स का होते हैं और सिक्स मंथ जो होते हैं हमारे इंटर्नशिप के होते हैं। तो टोटल जो पीरियड है that is three and half years. अब बात करते हैं एडमिशन प्रोसेस की। तो सबसे पहले आता है हमारा डायरेक्ट एडमिशन। तो हम GNM course के लिए डायरेक्ट भी एडमिशन ले सकते हैं, किसी भी कॉलेज में चले जाइए जो आपने देखा हो, सर्च करा हो, और वहाँ पे अपनी फ़ीस पे करिए और एडमिशन हो जाएगा। नेक्स्ट आता है हमारा मेरिट बेस पे।
अगर आपके मार्क्स अच्छे हैं तो आप मेरिट बेस पे एडमिशन करवा सकते हैं, अपनी पसंद का कॉलेज ले सकते हैं और एडमिशन हो जाए। सो थर्ड पॉइंट है हमारा एंट्रेंस एग्ज़ाम। अगर आपने कोई एग्ज़ाम दिया है जो भी किसी यूनिवर्सिटी का निकलता है और आप क्लियर कर जाते हो तो आप गवर्नमेंट सीट ले सकते हो ईज़िली। अब बात करते हैं फ़ीस स्ट्रक्चर की। तो फ़ीस स्ट्रक्चर की मैं बात करूँ तो ये टोटली डिपेंड होता है कॉलेज के ऊपर, जो प्राइवेट कॉलेज होते हैं। फिर भी हम एस्टिमेटेड सा डिस्कस कर लेते हैं। अगर मैं गवर्नमेंट कॉलेज की बात करूँ तो हमारी जो टोटल फ़ीस होती है that is seventy to one lakh लगभग इसके आसपास होती है। और प्राइवेट की बात करूँ तो टोटल जो खर्चा बैठता है हमारा one lakh to five lakh. ये मैं एस्टिमेटेड सा बता रही हूँ, बाकी डिपेंड करता है कॉलेजेस के ऊपर। बट हाँ, गवर्नमेंट से कर रहे तो ऑब्वियसली जो हमारा फ़ीस स्ट्रक्चर है वो कम होता है। अब हमारा आता है जॉब प्रोफाइल। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में ये रहता है कि अगर हम इस कोर्स को कर लेते हैं तो हमारी जॉब प्रोफाइल क्या रहेगी। तो इसमें जो जॉब प्रोफाइल है, फर्स्ट वन आता है हमारा staff nurse. After this course आप staff nurse as a staff nurse join कर सकते हैं किसी भी हॉस्पिटल को, चाहे वो प्राइवेट हो चाहे वो गवर्नमेंट हो। नेक्स्ट आता है हमारा होम नर्स। तो बहुत सारे ऐसे होम केयर भी नर्सेज प्रोवाइड करती है जहाँ पे नर्सिस की ज़रूरत होती है, जो हमारे ओल्ड एज होते हैं उनकी केयर करने के लिए। तो हम होम केयर में जाके भी हेल्थ केयर प्रोवाइड कर सकते हैं। थर्ड वन आता है health visitor and last one is community health worker. तो ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हम कितनी मेहनत कर रहे हैं, कितना स्ट्रगल कर रहे हैं। तो जॉब प्रोफाइल तो हमारे हाथ में है। बट ये है कि नर्सिंग के बाद ऐसा नहीं कि आपको जॉब की कमी है, बहुत सारी ऐसी फील्ड हैं जहाँ पे हम एज अ नर्स काम कर सकते हैं। एंड लास्ट पॉइंट ही जो बहुत इंपॉर्टेंट है that is income. तो सबसे ज़्यादा तो माइंड में यही चलता है कि अगर हम इस कोर्स को लेते हैं तो आगे जाके हमारी सैलरी क्या होगी, इनकम आएगी नहीं आएगी। तो बिल्कुल आप निश्चिंत हो जाइए। अगर आप GNM का कोर्स कर रहे हैं तो ऐसा तो बिल्कुल नहीं कि आपको इनकम नहीं आएगी, क्योंकि आज की डेट में नर्सिंग की इतनी डिमांड है और बहुत सारी ऐसी जॉब प्रोफाइल हैं जहां आप ज्वाइन कर सकते हैं। बट ये डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप कितनी मेहनत कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम गवर्नमेंट सेक्टर की बात करते हैं। अगर हमने कोई एग्ज़ाम दिया है, कोई एग्ज़ाम क्रैक किया है तो हम गवर्नमेंट में ईज़िली अपनी जॉब ले सकते हैं। और जो स्टेट लेवल पे अगर हम जॉब ले रहे हैं तो हमारा जो सैलरी है वो बहुत अच्छा होता है, ऐसा नहीं है। तो मैं एस्टिमेटली सा बता रही हूँ, तो forty five to fifty thousand हमारी स्टार्टिंग की जो सैलरी होती है एस्टिमेटेड ऊपर नीचे हो सकती है। अगर मैं सेंट्रल लेवल की बात करूँ तो सैलरी और भी अच्छी होती है, सिक्सटी थाउजेंड से लेके नाइन्टी थाउजेंड प्लस सैलरी होती है, ऊपर नीचे हो सकती है, मैं एस्टिमेटेड सा बता रही हूँ। तो अगर आप कोई एग्ज़ाम क्रैक कर रहे हैं तो सैलरी का कोई इशू नहीं है, बहुत अच्छी सैलरी है गवर्नमेंट सेक्टर में। अगर मैं प्राइवेट की बात करूँ तो सैलरी उसमें भी कम नहीं है, बट डिपेंड करता है आपके ऊपर, आप कितना स्ट्रगल कर रहे हो, आपकी जॉब प्रोफाइल क्या है, कितनी मेहनत कर रहे हैं।
आजकल बहुत अच्छे अच्छे बड़े बड़े हॉस्पिटल हैं जहाँ पे हम इजीली जॉब कर सकते हैं। जॉब की कोई कमी नहीं है, बट डिपेंड करते हैं हमारे ऊपर। हाँ, अगर आप लोग बाहर जाना चाहते हो आफ्टर जीएनएम तो नर्सिंग के थ्रू आप बाहर भी जा सकते हैं, अब्रॉड वगैरह। बट अगर आप इंडिया में रहना चाहते हो तो इंडिया में भी नर्सिंग के सोर्सेज बहुत ज़्यादा हैं, बहुत ज़्यादा जॉब प्रोफाइल है जहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हैं। सो आई होप आपके सारे डाउट्स क्लियर हो चुके होंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करना। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में उसको डाल सकते हो।